दोस्तों अगर आपके पास ये वाला aadhar card है जो नॉर्मली सभी लोग के पास होता है, लेकिन अगर आप इस तरह का aadhar card अपना मंगवाना चाहते हो तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप इस तरह का PVC card मंगवा सकते हो। दोस्तों आज के इस वीडियो को लास्ट तक देखना, मैं आपको सारा इन्फॉर्मेशन दूंगा कैसे मंगवाना है, क्योंकि आज मैं आपको खुद का मैं अपना इस तरह का कार्ड मंगवाने वाला हूं, तो मैं आपको लाइव प्रूफ सब कुछ दिखाने वाला हूं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो ये अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा और कमेंट सेक्शन में नाइस ऑसम जरूर लिखिएगा दोस्तों। तो सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, आप अपने फ़ोन में किसी भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना। जैसे कि मैं क्रोम ब्राउज़र यूज़ करता हूं, तो मैंने अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया है और उसके बाद यहाँ पर गूगल पर आपको लिखना है uidaigov.in, ठीक है, या फिर आधार लिखकर भी आप इसे सर्च कर सकते हो, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर ये ऊपर में वेबसाइट आ जाएगा UIDAI, आप इसे देख लेना और उसके बाद ही इस पर क्लिक करना, ठीक है। और ये कुछ इस तरह का पोर्टल आपके फ़ोन में खुल जाएगा। अब आपको यहाँ पर अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना होगा, जैसे कि मैं यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेता हूँ दोस्तों, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और आपको एक यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, मैं आपको थोड़ा जूम कर कर दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो दोस्तों। यहाँ पर देख लीजिए ऑर्डर aadhar pvc card, बस आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको इसके अंदर सबसे पहले लॉगिन करना होगा। जी हाँ, अपना आधार नंबर वगैरह डालकर इसके अंदर लॉगिन करना होगा। तो चलिए फटाफट ये भी काम हम कर लेते हैं। बस आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर डालना होगा और उसके बाद यहाँ पर आपको ये कैप्चा कोड डालना होगा, ठीक है। अभी यहाँ पर कैप्चा कोड शो नहीं हो रहा है क्योंकि एरर बता रहा है, तो आपको रिफ्रेश यहाँ पर करना है, ठीक है। रिफ्रेश जैसे करोगे ये कैप्चा कोड यहाँ पर शो होने लगेगा। तो चलिए फटाफट हम अपना आधार नंबर डाल देते हैं और ये जो कैप्चा कोड है ये भी हम फिल कर देते हैं। अब उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, सेंड OTP पर आपको क्लिक कर देना होगा। आपके नंबर पर एक OTP आएगा जिससे आपका aadhar card जो वो रजिस्टर्ड है उस नंबर पर एक OTP आएगा, वो OTP यहाँ पर आपको इंटर करना होगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने OTP enter कर दिया है। उसके बाद सिंपल इसे लॉगिन कर लेना होगा, ठीक है। ये लॉगिन हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर ये आपका aadhar card जो वो इसके अंदर लॉगिन हो गया है। यहाँ पर देखिए आपका जो aadhar card पर फोटो होगा वो यहाँ पर दिखने लगेगा। अब आपको अगला काम क्या करना है, ऑर्डर aadhar pvc card यहाँ पर आ जाएगा, बस आपको इस पर क्लिक कर देना होगा। अब जैसे ही इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आप प्रीव्यू देख सकते हो कि किस तरह का आपका कार्ड आएगा। यहाँ पर देखिए आपका सारा नाम वगैरह सब कुछ है। और उसके बाद यहाँ पर अगला प्रोसेस है कि पेमेंट करना। तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पर नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है, नीचे कॉर्नर पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। और जैसे इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको पेमेंट करना होगा। तो पेमेंट यहाँ पर कैसे होगा, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि डियर रेस्टोरेंट You would be charge 50 rupees, ठीक है, आपका 50 रुपया लगेगा। उसमें क्या क्या इंक्लूड है, जीएसटी आपका इंक्लूड है और स्पीड पोस्ट भी इंक्लूड है pvc Aadhar card के लिए। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना पेमेंट करने के लिए बस आपको इस पर टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पर आपको मेक पेमेंट का नीचे ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मेक पेमेंट, बस आपको इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद आप अपने यूपीआई से या फिर कार्ड से, वॉलेट से, नेट बैंकिंग से, जिससे भी आपको पेमेंट करना है उससे आप पेमेंट कर सकते हो। तो बस यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यूपीआई पर क्लिक कर दूंगा और फ़ोन पे मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपना यूपीआई आईडी डालना होगा, तो चलिए फटाफट हम वो भी डाल देते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर वेरीफाई पर आपको क्लिक करना है। मैंने यहाँ पर जो है अपना यूपीआई डाल दिया है, वेरीफाई मैं कर लेता हूँ। वेरीफाई करने के बाद बस आपको यहाँ पर प्रोसीड पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करोगे दोस्तों, आप जो है वो अपना पेमेंट कर सकते हो। यहाँ पर देखिए आपके फ़ोन पर एक नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है, फ़ोन पे की तरफ से, और 50 रुपये आपको फ़ोन पे से या फिर जो भी आप जिससे भी ट्रांजेक्शन कर रहे हो उससे आप जो वो दे सकते हो, ठीक है। अगर नोटिफिकेशन नहीं आता है तो बस आप इसे कट करना, ठीक है, मिनिमाइज कर देना। उसके बाद आप अपने फ़ोन में फ़ोन पे को या फिर गूगल पे को जो भी आप यूज़ करते हो उसे ओपन कर लेना और यहाँ से आप देख सकते हो कि 50 रुपये का पेमेंट यहाँ पर आ चुका है। तो सिंपल यहाँ पर क्या करना है, पे पर क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ पर अपना जो भी यूपीआई पिन वगैरह है वो डाल देना और उसके बाद आपका ये पेमेंट आपका 50 रुपये जो है वो चला जाएगा और आपके पास एक जो है वो pvc card आएगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रहा है और ये जब कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों, देख सकते हो कि यहाँ पर 50 रुपया जो है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं आपको आकर दिखा देता हूँ, ये देखिए ये जो है वो पेमेंट कंप्लीट हो गया है, ये सारा कुछ, ठीक है। यहाँ से डाउनलोड एग्रीमेंट वगैरह कर सकते हो, यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। सारा अपना एग्रीमेंट वगैरह डाउनलोड कर सकते हो, ये डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो कैसा लगा दोस्तों ये ट्रिक, कैसे आप जो है वो मंगवा सकते हो अपना pvc card, ये आपको पता चल गया होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ दोस्तों, जय हिंद।